नमस्ते दोस्तों, हमारे YouTube channel Usha misra के hamara kitchen में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बनाएंगे बहुत ही स्वादिष्ट इड़ली और इन इडलियों में हम डालेंगे ढेर सारी सब्जियां, जिससे कि पौष्टिक तो बनेगी, साथ में खाने में बहुत स्वादिष्ट लगेंगी। तो चलते हैं हम हमारे kitchen में idali बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने एक कटोरी उड़द का दाल का आटा लिया हुआ है और मैंने इस कटोरी से मेजरमेंट किया। आप किसी भी कटोरी या गिलास से कर सकते हैं। तो इसमें हम डाल देते हैं दो कटोरी चावल का आटा और इसमें हम डाल देते हैं आधा कटोरी पोहा, ये महीन वाला पोहा है। और इसमें हम डाल देते हैं आधा चम्मच चीनी और आधा चम्मच नमक। नमक अपने टेस्ट के अनुसार डालें। और इसमें हम एक कटोरी दही डाल देते हैं। तो मैंने इसी कटोरी से मेजरमेंट किया हुआ है, आप किसी बड़े बर्तन से भी कर सकते हैं ज़रूरत के हिसाब से। तो देखिए इसमें हम पानी डाल देते हैं। तो इसमें हमें कुल तीन कटोरी पानी डालना है, जिससे कि परफेक्ट ये बन जाएगा। तो इसमें लम्स ना पड़े, इसलिए हम थोड़ा थोड़ा पानी इसमें डाल करके इसका एक घोल तैयार करेंगे। चीनी डालने से क्या होगा कि ये जल्दी से फर्मेंट हो जाएगा, क्योंकि हम Insant idali बना रहे हैं तो हमें तुरंत इसको भिगोना है और ठीक दस मिनट बाद हमें इसकी idali बना लेनी है। तो देखिए मैंने तीन कटोरी पानी डाला हुआ है और इसका अच्छे से घोल तैयार कर लेंगे, अच्छे से फेंट लेंगे, जिससे कि इसमें लम्स बिल्कुल ना रहें और बढ़िया से ये फेंट जाए। तो इसको हम पाँच मिनट तक फेंट लेते हैं। देखिए कुछ इस तरीके का बैटर हमारा ये तैयार हो गया है। तो इसी तरीके से आपको भी बैटर तैयार करना है, ज़्यादा पानी बिल्कुल ना डालें। और इसको हम देखिए बढ़िया सा हो गया। अब इसको हम 10 मिनट के लिए ढक कर के रख देंगे। तो 10 मिनट हो गए हैं। तो अब इसमें हम डालेंगे कुछ सब्जियां। तो मैंने ये सब्ज़ी ली हुई है, मैंने gajar ली हुई है, मटर ली हुई है, गोभी लिया हुआ है, थोड़ा सा कद्दूकस किया हुआ प्याज लिया हुआ है और अदरक ली हुई है। तो इसको हम मिक्स कर देते हैं अच्छे से। आप अपनी मनपसंद सब्जियां इसमें डाल सकते हैं। तो मैंने कुछ इस तरीके की इसमें सब्ज़ी डाली हुई है और इसको बढ़िया से और फेंट लेते हैं, जिससे कि ये फ्लॉपी बने और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगे और स्पंजी बने। तो अब हम इसमें तड़का लगाएंगे। तड़के के लिए मैंने सरसों ली हुई है और कड़ी पत्ता। तो इसका हम देखिए तड़का लगा दिया है मैंने और अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हम क्या करते हैं कि इसमें आधा पाउच इसका जो है हम इनो का डाल देते हैं। इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पानी, जिससे कि फर्मेंट हो जाए। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हमें एक साइड ही इसको फेंटना है कुछ इस तरीके से, आप देख सकते हैं। तो बस हमें ऐसे ही इसको फेंट लेना है। तो इडली की प्लेट है तो इसमें हम लगा देते हैं ऑयल, जिससे कि ये चिपके ना। और हम थोड़ा-थोड़ा सा ही इसमें बैटर डालेंगे, हमें बहुत ज़्यादा बैटर नहीं डालना है क्योंकि ये फूलेगी, इसलिए थोड़ा ही बैटर डालें। कुछ इस तरीके से हम इसमें बैटर डाल देते हैं। इसको हल्का सा कुछ इस तरीके से हम कर करके इसको हम पानी में रख देंगे। पानी खौलने लगा है और इसको हम 20 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम में पकाएंगे और एक बार बीच में चेक कर लेंगे। तो देखिए 20 मिनट हो गए हैं और इडली बढ़िया से कुछ इस तरीके से तैयार हो गई है, आप देख सकते हैं। तो इसको हम थोड़ा सा ठंडा कर लेते हैं। आप देख सकते हैं कि ये बिल्कुल अलग से ऊपर से हो रही है और अलग निकल आई है। ये खाने में बहुत स्वादिष्ट बनेगी जैसे आप इडली बनाते हैं। तो देखिए अपने आप निकल रही है, हमें इसको निकालने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। और ये बहुत ही स्वादिष्ट और कम तेल का बना हुआ नाश्ता है और आप इसको झटपट बना सकते हैं। हमें ज़्यादा देर ना दाल भिगोनी है और ना चावल को भिगोना है। तो हमारी बढ़िया सी देखिए ये इडली बनकर तैयार है। ये बहुत ही खाने में स्वादिष्ट बनी है, स्पंजी भी बनी है। तो आप इस तरीके से ये इडली बना सकते हैं और बहुत ही बढ़िया बनी है। तो यदि ये हमारा इडली का वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।